सरसों का साग बनाने के लिए सबसे पहले सरसों और पालक को अच्छे से साफ़ करके दो से तीन बार धोकर सुखा लिया है हमने। अब इनकी जूटी बनाकर इस प्रकार से कच्ची कच्ची सरसों ही लेनी है। आगे वाले डंठल को काट कर बराबर कर लेंगे ताकि काटने में आसानी रहे। इसी प्रकार से सरसों और पालक को काट लेंगे। आप चाहे तो इसमें बथुआ या चने का हरा साग भी डाल सकते हैं। वैसे तो आजकल मार्केट में कटा हुआ भी मिल जाता है, लेकिन घर पर साफ़ सफ़ाई से काटें तो साग हमारा हाइजेनिक बनेगा। सरसों हमारी कट गई है, इनको कुकर में डालकर साइड में रख देंगे। इसी प्रकार से पालक को भी काट लेंगे, आगे के डंठल काट लेंगे और बरोबर करके काटने में आसानी रहेगी। इसी प्रकार से बारीक बारीक काट लेंगे। ये देखिए पालक हमारी तैयार है। इसको भी कुकर में डालकर गैस पर रख देंगे। गैस को ऑन करके अब इसमें डालेंगे हाफ़ गिलास पानी। इससे ज़्यादा नहीं डालना है क्योंकि साग भी अपना पानी छोड़ेगा तो पानी कम ही डाले। अब ढक्कन लगाकर चार से पाँच सीटी आने का इंतज़ार करेंगे। पाँच सीटी आने के बाद गैस को बंद करके और कुकर की गैस को निकाल कर एक कटोरी में थोड़ा सा आटा लेंगे, Bajre का आटा, एक बुकटी आटा काफ़ी रहेगा। आप चाहे तो इसकी जगह बेसन भी डाल सकते हैं। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मिक्स कर लेंगे और इसका पतला सा घोल बना लेंगे। इस प्रकार का घोल की कंसिस्टेंसी बिल्कुल ऐसी होनी चाहिए, बिल्कुल पानी के जैसी। अब इसको रखेंगे साइड में, गैस गैस की तरफ़ चलते हैं। कुकर की गैस निकाल कर ढक्कन खोल लेंगे और साग को चेक करेंगे पका है या नहीं। इस प्रकार से दबाकर देखेंगे, ये देखिए अच्छे से मैश हो गया है। अब इसको चम्मच से मैश कर लेंगे। इस प्रकार से घुमाते हुए साग को घोट लेंगे। आप चाहे तो लकड़ी के घोटने से भी घोट सकते हैं। ये देखिए साग काफ़ी हद तक घुट चुका है। अब इसमें Bajre के आटे वाला घोल डालकर मिक्स करेंगे। एक एक चम्मच डालते जाएँगे और मिक्स करते जाएँगे। इसी प्रकार से थोड़ा थोड़ा डालते हुए सारा मिक्स कर लेंगे और गैस की फ्लेम को हमें लो ही रखना है। इसी प्रकार से तीन से चार मिनट लगातार चलाते रहेंगे। अब इसमें स्वाद अनुसार नमक डालकर मिक्स कर लेंगे और इसमें तीन से चार मिनट के लिए लो फ्लेम पर पकने के लिए छोड़ देंगे। तब तक इसमें छोंक लगाने के लिए मसाले तैयार कर लेंगे। ये हमने छः से सात हरी मिर्च ली है, तीन से चार कचरी ली है। हमने इसमें डालने के लिए इनको रखेंगे साइड में और मिक्सी में हरी मिर्च डालकर इनके नक्कू को तोड़ देंगे। और ये लहसुन की कली ली है हमने, आप अपने स्वाद अनुसार कम या ज़्यादा कर सकते हैं। और कचरियों को भी छोटे छोटे पीस में काट लेंगे, इसी में डालकर पीस लेंगे। और दो प्याज को भी अच्छे से साफ करके छिलका उतार कर मोटे मोटे पीस में काट कर इनका भी पेस्ट बना लेंगे। अब चलते हैं गैस की तरफ़। चार से पाँच मिनट हो गया है।
साग को पकते हुए इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इसकी शाइनिंग, इसको अच्छे से मिक्स करके ढक्कन लगाकर साइड में रख देंगे और गैस पर रखेंगे कढ़ाई इसमें छोंक लगाने के लिए और एक चम्मच तेल डालकर अच्छे से गर्म करके एक चम्मच जीरा डाल देंगे। जीरा चटकने के बाद थोड़ी सी हींग डालकर प्याज का पेस्ट डाल देंगे और इनको अच्छे से मिक्स करके बाकी का बचा हुआ भी डाल देंगे और दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। ब्राउन होने तक अब इसमें डालेंगे कचरी का पेस्ट डाल करके मिक्स कर लेंगे और बचा हुआ भी डाल देंगे और इसको भी दो से तीन मिनट के लिए फ्राई कर लेंगे। अब इसमें डालेंगे मेथी बारीक चॉप करके और एक मिनट के लिए इसे भी फ्राई कर लेंगे। अब थोड़ी सी कसूरी मेथी और थोड़े से करी पत्ता क्रश करके डाल देंगे और दो टमाटर की प्योरी बनाकर डाल देंगे और एक मिनट के लिए और पका लेंगे। अब इसमें डालेंगे सूखे मसाले, हाफ़ चम्मच लाल मिर्च, एक चम्मच हल्दी, चम्मच धनिया, एक चम्मच गरम मसाला डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और थोड़ा सा पानी डालकर अच्छे से मिक्स कर लेंगे और ढक्कन लगाकर एक मिनट के लिए मसालों को पका लेंगे। ये देखिए मसाले हमारे अच्छे से फ्राई हो चुके हैं। अब इसमें दो चम्मच देसी घी डालकर मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो तेल की जगह घी में छोंक लगा सकते हैं। ये देखिए मसाले का टेक्सचर, मसाला जितने अच्छे से पकाएँगे साग हमारा उतना ही स्वादिष्ट बनेगा। अब साग को एक बार मिक्स करके मसाले में डाल देंगे और कुकर के साग को भी अच्छे से पोंछ कर निकाल लेंगे और साग को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। गैस की फ्लेम को लो ही रखना है। इसी प्रकार से चलाते हुए अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए इसका टेक्सचर। अब इसमें हरा धनिया बारीक चॉप करके डाल देंगे और इसको भी अच्छे से मिक्स कर लेंगे। ये देखिए साग की रंगत, क्या लाजवाब साग बना है। अब ढक्कन लगाकर इसको रखेंगे साइड में और गैस रखेंगे तवा गर्म होने के लिए। आटा हमारा तैयार है। एक लोई आटा लेंगे, चपटी सी लोई बनाकर रोटी आकार में पतला सा बेल कर गरम गरम तवे पर डाल देंगे। थोड़ा सा ड्राई होते ही पलट देंगे। अब तवा हटाकर सीधे आंच पर सेक लेंगे तो रोटी हमारी तुरंत फूल जाती है। ये देखिए गुब्बारे जैसी फूली फूली रोटी हमारी तैयार है। अब हम बनाएंगे Bajre ki roti, क्योंकि सरसों के साग के साथ Bajre ki roti का कॉम्बिनेशन बनता है। आटे को छानकर थोड़ा सा नमक डालकर मिक्स कर लेंगे। आप चाहे तो बिना नमक के भी बना सकते हैं, क्योंकि बाजरे का टेक्सचर हल्का सा नमकीन होता है। अच्छे से मिक्स करके थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए मिक्स कर लेंगे और इसका डो बना लेंगे। अब डो में लोच लाने के लिए तीन से चार सेकंड इस प्रकार से आटे को मथ लेंगे ताकि रोटी हमारी एकदम मुलायम और सॉफ्ट बने। अब एक लोई का आटा तोड़कर इस प्रकार से क्लीन सी बॉल बनाकर सूखे आटे में लपेट लेंगे और इस प्रकार से चपटी सी लोई बनाकर दोनों हाथों में सूखा आटा लगाकर लोई पर दोनों हाथों की दाब देते हुए रोटी को बना लेंगे। इस प्रकार से ये देखिए कितनी आसानी से बन गई है। अब गरम-गरम तवे पर डालकर सेक लेंगे। थोड़ा सा ड्राई होते ही तवे को हटाकर सीधे आंच पर सेक लेंगे।
इस प्रकार से सीधे आंच पर सेकेंगे तो रोटी हमारी तुरंत फूल जाती है। ये देखिए, गुब्बारे जैसी फूली फूली रोटी हमारी तैयार है। तो चलिए प्लेटिंग कर लेते हैं। तो कैसी लगी रेसिपी प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बताइएगा। अगर वीडियो ज़रा भी पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब याद से कर लेना और बेल आइकन के बटन को दबाना ना भूलें ताकि नेक्स्ट वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। एक बार फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye bye, thanks for watching.